नमस्कार, मैं अंजलि मिश्रा और स्वागत है आपका हमारे चैनल में। आपको बता दें कि Uttar Pradesh के विधान परिषद के चुनाव जो है 9 अप्रैल को होने वाले हैं और 12 अप्रैल को इनका रिजल्ट आने वाला है। और ऐसे में Uttar Pradesh में विधान परिषद सीट की बात करें तो कुल मिलाकर 100 सीटें हैं, लेकिन 36 सीटों पर इस वक्त विधान परिषद का जो चुनाव है वो हो रहा है, क्योंकि 36 सीटों पर जो कंटेस्टेंट्स हैं, जो लोग हैं MLC के तौर पर, उनके कार्य की जो अवधि है, कार्यकाल जो है समाप्त होने वाला है। छह साल का कार्यकाल होता है और छह साल का कार्यकाल इन छत्तीस सीटों पर इन जितने भी MLC हैं इनका खत्म होने वाला है और इसी कारण से इन 36 सीटों पर एक बार फिर से चुनाव जो है करवाए जा रहे हैं। और इसी में आपको बता दें कि इस वक्त बड़ी खबर निकलकर ये सामने आ रही है कि MLC के चुनाव में जो है, विधान परिषद के चुनाव में भी BJP बहुत ही बेहतरीन प्रदर्शन कर रही है। कल तक हमने आपको बताया था कि आठ सीटों पर BJP निर्विरोध जीत गई है। अब इसमें एक और सीट जो है शामिल हो चुका है और अब छत्तीस में से नौ सीटों पर BJP निर्विरोध जीत चुकी है। तो ये बड़ी खबर है। आपको बता दें कि लगातार जो है BJP इसमें जो है बहुत ही बेहतरीन प्रदर्शन कर रही है विधान परिषद की अगर बात करें तो, और नौ के नौ सीटों पर विधान परिषद के चुनाव में BJP निर्विरोध जीत रही है। अब नौवें सीट का अगर आपको हाल बताएं तो नौवां सीट जो है वो बांदा का है और जो बांदा की सीट है यहाँ पर Samajwadi Party के जो MLC कैंडिडेट है उन्होंने अपना पर्चा वापस ले लिया है, यानी नॉमिनेशन अपना वापस ले लिया है, जिसके बाद BJP के कैंडिडेट जितेंद्र सेंगर जो है उन्होंने यहाँ पर निर्विरोध जीत हासिल कर ली है। कल जो आपको हमने बताया था आठ प्रत्याशी निर्विरोध जीते थे, जिसमें जो नाम शामिल था वो था एटा, मथुरा, बुलंदशहर, मिर्जापुर, अलीगढ़, हरदोई, गाजीपुर और बदायूं से जो BJP प्रत्याशी थे यहाँ पर उन्होंने जीत हासिल की थी और इन सभी के नाम में बांदा का नाम भी शामिल हो चुका है, यानी छत्तीस में से कुल नौ सीटों पर निर्विरोध BJP की जीत हुई है। और इसमें से एटा, मथुरा, मैनपुरी में Samajwadi Party के प्रत्याशियों के पर्चे खारिज हुए हैं, तो हरदोई, बुलंदशहर, मिर्जापुर और अब बांदा से जो सपा प्रत्याशी है उन्होंने अपना नामांकन जो है वापस ले लिया, अपना पर्चा वापस ले लिया है, जिसके बाद BJP निर्विरोध जीत गई है। बता दें कि जीत के बाद जो है लगातार जिस तरीके से Samajwadi Party जिन प्रत्याशियों उम्मीदवारों पर अपना भरोसा जता रही है उनसे उन्हें धोखा मिल रहा है, तो Samajwadi Party भी एक जो है काफी हद तक बौखला गई है। और बौखलाहट का एक एग्जाम्पल सामने आया है वो ये कि मिर्जापुर से Samajwadi Party के जो MLC थे जिन्होंने चुनाव में पर्चा वापस लेने वाले प्रत्याशी रमेश सिंह यादव और उनके सहयोगी सुनील यादव को पार्टी से निष्कासित कर दिया गया है। सपा ने पार्टी विरोधी गतिविधियों से लिप्त होने पर दोनों को पार्टी से निष्कासित किया है। तो ये इस वक्त जो है खबर निकलकर सामने आ रही है। लगातार आप देख सकते हैं कि किस तरीके से एक तरफ MLC चुनाव में अभी जो है मुँह की खानी पड़ रही है, शुरुआती दौर जो है इसमें ये हाल है। 9 अप्रैल को होने वाला है ये चुनाव और 12 को रिजल्ट आने वाले हैं, लेकिन उससे पहले अभी आप हाल देखिए कि 9 सीटों पर निर्विरोध BJP जीत गई और उसके पीछे ज्यादातर जो कारण है वो ये थे कि Samajwadi Party के जो कैंडिडेट है उन्होंने अपना पर्चा ही वापस ले लिया और इसी वजह से अब Samajwadi Party के अंदर भी बौखलाहट काफी ज्यादा देखने के लिए मिल रही है। MLC निर्विरोध चुनाव Uttar Pradesh में लूटा तंत्र का असल चेहरा ही सूर्य प्रताप सिंह आईएएस की तरफ से इसे लेकर ट्वीट भी किया गया है। साथ ही साथ आपको बता दें कि सपा MLC के प्रत्याशी जो है गंभीर आरोप लगा रहे हैं। उनके उन्होंने आरोप लगाया कि घर के बाहर बुलडोजर खड़ा कर खड़ा हुआ है और बुलडोजर खड़ा करके डराने का जो है आरोप ये लगा रहे हैं। जैनपुरी से सपा प्रत्याशी है मनोज यादव और उनका कहना है कि मेरे घर के बाहर बुलडोजर खड़ा है और बुलडोजर खड़े होने के वजह से जो उन्हें डराया धमकाया जा रहा है, जबकि इसमें से कोई प्रतिक्रिया नहीं की जा रही है। अगर घर के बाहर से बुलडोजर खड़ा है तो बुलडोजर आप कह सकते हैं कि कई सारे अगर आसपास का कोई काम भी हो रहा होगा बिल्डिंग वगैरह का तो उसके लिए भी बुलडोजर खड़ा हो सकता है, लेकिन बुलडोजर का डर देखिए किस कदर है कि बुलडोजर वहां पर खड़ा है तो ये कह रहे हैं कि इन्हें डराया धमकाया जा रहा है। मनोज यादव जैनपुर से सपा के MLC प्रत्याशी हैं और ऐसे में जो है उनका ये बयान है, उनका ये बयानबाजी जो है देखने के लिए मिली है। उनका कह, उनका कहना है कि नगर पंचायत ने हॉस्पिटल पर चस्पा की नोटिस है और मनोज यादव के हॉस्पिटल पर जेसीबी पहुंची है। सैकड़ों की संख्या में वहां पर सपा कार्यकर्ता भी पहुंचे हैं। हॉस्पिटल गिराने के लिए क्षेत्र में चल रही है चर्चा और इसे ही लेकर उनका कहना है MLC प्रत्याशी का कि उनके घर के बाहर बुलडोजर खड़ा करके उन्हें डराने की कोशिश की जा रही है। बता दें कि मनोज यादव ने एक वीडियो साझा करते हुए कहा कि उन्होंने हॉस्पिटल के सामने प्रशासन के बुलडोजर को खड़ा कर दिया है। इतना ही नहीं बल्कि उनके घर से निकलने भी नहीं दिया जा रहा है। हॉस्पिटल के गेट के बाहर अतिक्रमण करने की नोटिस चस्पा की गई। उनका कहना है कि वह Akhilesh यादव के सिपाही हैं और प्रशासन के गुंडागर्दी के आगे झुकेंगे नहीं। इतना ही नहीं, मछली शहर से सपा की नवनिर्वाचित विधायक डॉक्टर रागिनी सोनकर ने भी वीडियो जारी करके प्रशासन पर धमकी देने का आरोप लगाया है। बता दें कि Samajwadi Party ने जौनपुरी से डॉक्टर मनमोहन यादव को MLC प्रत्याशी बनाया है और जैनपुरी के मछली तहसील से डॉक्टर मनोज यादव का उमाशंकर मल्टी स्पेशलिस्ट हॉस्पिटल है। हॉस्पिटल के गेट पर पंचायत मछली शहर द्वारा नोटिस चस्पा कर दी गई है। चस्पा की गई नोटिस में लिखा है कि डॉक्टर मनोज यादव ने बाउंड्री वाल बनाकर नाले पर अतिक्रमण कर दिया है और इसी वजह से कई बार मौखिक रूप से इसकी चेतावनी भी उन्हें दी जा चुकी है, लेकिन इसके द्वारा आज तक अतिक्रमण हटाया नहीं गया, जिसके बाद मनोज यादव को अतिक्रमण हटाने की चेतावनी दी है। ऐसा न करने पर बलपूर्वक प्रशासन अतिक्रमण मुक्त करवाया जो है उस जगह को करवाएगा और इसके साथ ही खर्चे की वसूली भी डॉक्टर मनोज यादव से की जाएगी और इस मामले में दंडात्मक कार्रवाई भी की जा सकती है। तो साफ तौर पर जो है ये पूरा मामला है जिसे लेकर वो कह रहे हैं कि उन्हें डराने धमकाने की कोशिश की जा रही है, गंभीर आरोप लगा रहे हैं और प्रशासन की गुंडागर्दी के आगे नहीं झुकेंगे, ऐसी बातें कह रहे हैं। वहीं आपको बता दें कि दूसरी तरफ जो है एक और दबिश देखने के लिए मिल रही है मुख्तार अंसारी की। यहाँ पर यूपी MLC चुनाव में नाम वापसी से पहले सपा और भाजपा में जोर आजमाइश का दौर जारी है। गुरुवार को आपको बता दें कि नाम वापसी का अंतिम दिन से पहले ही आधी रात मुख्तार अंसारी के घर कई थाने की पुलिस फोर्स ने दबिश दी। मुख्तार अंसारी के भाई, भतीजे और बेटे के घरों पर पुलिस ने खगाला है। पुलिस के अनुसार MLC चुनाव में वोटरों को बंधक बनाने की शिकायत मिली थी, जिसके बाद ये कार्रवाई की गई। गाजीपुर में विधानसभा चुनाव के दौरान Samajwadi Party के क्लीन स्वीप किया है। यहाँ की सभी सात सीटों पर सपा के विधायक चुने गए थे और विधान परिषद यानी MLC चुनाव में दोनों तरफ से जोर आजमाइश हो रही है। भाजपा ने विशाल सिंह चंचल को प्रत्याशी घोषित किया है। सपा की तरफ से भोलानाथ शुक्ल को प्रत्याशी जो है बनाया गया है। सपा भाजपा के अलावा निर्दलीय प्रत्याशी मदन यादव ने भी नामांकन किया है और अचानक जो है सपा प्रत्याशी ने अपना पर्चा बुधवार को वापस ले लिया, उसके बाद खलबली मच गई। सपा ने भाजपा पर दबाव डालकर पर्चा वापस करने का आरोप लगाया तो सपा ने अपने प्रत्याशी का पर्चा वापस होने पर निर्दल मदन यादव को समर्थन देने की रणनीति भी बनाई है। इसी बीच मदन यादव के घर भी बुधवार को प्रशासन की टीम पहुंच गई और वहां विकास कार्यों का पैमाइश के कारण बताया गया। सपा को इसका भी विरोध किया और आरोप लगाया कि मदन यादव पर भी नाम वापसी के लिए दबाव बनाने के लिए ये सब किया जा रहा है। आधी रात मुख्तार अंसारी के घर फाटक पर भी पुलिस ने दस्तक दी और मुख्तार अंसारी के भाई शिकबतुल्ला अंसारी, भतीजे मोहम्मदाबाद के विधायक शोहेब अंसारी, बेटे मऊ के विधायक अब्बास अंसारी के घरों की तलाशी ली। साथ ही सीओ मोहम्मदाबाद के साथ कमरुद्दीनपुर, बरेसर, मोहम्मदाबाद थानों की पुलिस ने तीनों के घरों को भी खगाला है। साथ ही बता दें कि गाजीपुर के एसपीआरएफ ने आरडी चौरसिया ने बताया कि शिकायत मिली थी कि वहां पर MLC चुनाव के वोटरों को जो है बंदिश में रखा गया है और उन्हें बंधक बनाया गया है। शिकायत की जांच के लिए पुलिस ने यहाँ पर दबिश दी और यहाँ पर सारी चीजें जो है खगाली गई। हालांकि वहां पे उन्हें कुछ भी हाथ नहीं आया, जिसके बाद आप देख सकते हैं कि उन्हें वापस जाना पड़ा। लेकिन साफ तौर पर जिस तरीके से ये MLC का चुनाव इस वक्त किया जा रहा है, 9 अप्रैल को होने वाले हैं, इसे लेकर लगातार दोनों पार्टियों की तरफ से जोर आजमाइश देखने के लिए मिल रही है। और अभी तक इस पूरे मामले में यह अपडेट है कि BJP 9 सीटों पर, 36 में से 9 सीटों पर निर्विरोध जीत चुकी है। जीतने का कारण ये है, कई सीटों पर तो जो प्रत्याशी है उन्होंने अपना नामांकन वापस ले लिया है, पर्चा वापस ले लिया है, तो कई सीटों पर जो प्रत्याशी है उनके पर्चे को खारिज कर दिया गया है। तो साफ तौर पर BJP की निर्विरोध जीत देखने के लिए मिल रही है और बहुत ही बेहतरीन तरह से जो है विधान परिषद के इस चुनाव में BJP प्रदर्शन करती नजर आ रही है और एक के बाद एक जीत हासिल कर रही है। तो ऐसे में आपने पूरा मामला जाना कि किस तरीके से अलग अलग जो सीटें हैं, खासकर जो है एटा, मथुरा, बुलंदशहर, मिर्जापुर, अलीगढ़, हरदोई, गाजीपुर और बदायूं, साथ ही साथ अब बांदा भी जुड़ चुका है और इन नौ सीटों पर BJP के जो MLC प्रत्याशी हैं निर्विरोध जीत चुके हैं। जीत के पीछे का कारण भी हमने आपको बताया। तो इस पूरे मुद्दे पर आपकी भी जो राय हो, BJP के जीत पर आपकी जो राय हो, हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताएं।